अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? The AVZ ACADEMY से मैं मोहम्मद आफ्ताब आलम और हमेशा की तरह आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक शानदार, जानदार और आपके काम की वीडियो। और ये वीडियो मैंने बनाई है स्पेशली Nios Open बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए, जिन्हें एग्ज़ाम देना है Nios Open बोर्ड से टेंथ क्लास का और सब्जेक्ट ले रखा है उर्दू, जिसका पेपर कोड है 206। तो ऐसे तमाम स्टूडेंट्स को 20 नंबर में ट्यूटर मार्क असाइनमेंट बनाकर अपने स्टडी सेंटर पर जमा करवाना है। अगर आप एग्ज़ाम देने वाले हैं अप्रैल सन 2021 के अंदर, तो फिर आप लोगों को ये असाइनमेंट बनाकर अपने स्टडी सेंटर पर 31 जनवरी तक जमा करवा देना है। लेकिन अगर आप एग्ज़ाम देने वाले हैं अक्टूबर सन 2021 के अंदर, तो फिर आप लोगों को ये असाइनमेंट 31 जुलाई सन 2021 तक बनाकर अपने स्टडी सेंटर पर जमा करवाना है। तो चलिए फटाफट हम स्टार्ट कर लेते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कि उर्दू के अंदर मैं आप लोगों के लिए ट्यूटर मार्क असाइनमेंट जो सॉल्व करके लेके आया हूं उसके क्वेश्चन और आंसर कैसे लिखने हैं और किस तरीके से आप लोगों को ये असाइनमेंट सॉल्व करना है। वैसे आप लोगों को ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैंने इस वीडियो के अंदर क्वेश्चन और आंसर दोनों ही दे दिए हैं ताकि आप अपना असाइनमेंट बहुत ही अच्छी तरीके से बनाकर अपने स्टडी सेंटर पर जमा करवा दें, जिससे कि आप लोगों को बहुत अच्छे बेहतर मार्क्स मिल सकें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये जो असाइनमेंट है मैं आपको फिर बता दूं 20-21 का है, ठीक है, और सब्जेक्ट है आपका उर्दू, जिसका पेपर कोड 206 है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। पहला सवाल है आपका, अफसाना ईदगाह की रोशनी में बताएं कि अमीना दस्ते पनाह देखकर क्यों खुश नहीं हुई। दस्ते पनाह कहते हैं आप लोगों का चिमटा जो होता है आपका, तो उसे जो है दस्ते पनाह कहा जाता है। तो ये को ये रहा आपके सामने क्वेश्चन। और एक बात आप लोगों को और याद रखनी है, आ, तमाम क्वेश्चनों के अंदर आप लोगों को दो ऑप्शन दिए होंगे, ऑप्शन ए और ऑप्शन बी। यानी कि ये देखिए यहाँ पर दे रखा है, मैंने पहले क्वेश्चन जो आपको दिया है तो अलिफ और दूसरा है आपका बा, तो मैंने ये अलिफ वाला आपका सॉल्व किया है। तो आपको जो भी बेहतर लगे वो आप सॉल्व कर सकते हैं। बाकी मैंने आप लोगों को जो क्वेश्चन सॉल्व करके दिए हैं वो इसलिए दिया है ताकि आप लोगों को एग्ज़ाम में भी हेल्प हो सके और आप एग्ज़ाम में भी ज़्यादा अच्छा कर सकें और अच्छे बेहतर मार्क्स आप लोगों के आ जाएं। तो ये लीजिए, ये रहा इसका आंसर, उतार लीजिए। और प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों को इसी तरीके से दूसरे त, आ, किसी असाइनमेंट के आंसर चाहिए, चाहे वो आपका साइंस हो, मैथ्स हो या कोई भी दूसरा आपका सब्जेक्ट हो तो आप उसका असाइनमेंट हमसे ले सकते हैं। इसके लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर दे दिया है, उस पर आप मैसेज कर लें तो आप लोगों को सभी तरह के जो भी सब्जेक्ट होते हैं उनके असाइनमेंट सॉल्व मिल जाएंगे। अगर आप लोगों को इस उर्दू का असाइनमेंट का PDF चाहिए ताकि आप इसे आराम से देखकर उतार सकें तो आप उसके लिए भी मैसेज कर सकते हैं। और ये देखिए इस क्वेश्चन के आंसर को हमने इस पिक्चर की मदद से जो है और अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, तो आप भी इस पिक्चर को पेस्ट कर देंगे, चिपका देंगे और ये इमेज आपको PDF के साथ जो है मिलेगी। तो PDF देख के आप आंसर उतार सकते हैं और पिक्चर को आप पेस्ट कर सकते हैं। उतार लीजिए। और ये रहा क्वेश्चन नंबर सेकंड। एक बार मैं आपको क्वेश्चन पढ़कर बता देता हूं। बूढ़े की बेचैनी और बेकरारी को किस तरह करार आया, तो ये आप क्वेश्चन लिख लीजिए। और ये देखिए इसका आंसर तफसील से यहाँ पर हमने दे दिया है, आप जैसा दिया है वैसा उतार लें। और इस तरह के पेज में, ए फोर वाले पेज में अगर आप इसके आंसर को लिखेंगे तो ज़्यादा बेहतर मार्क्स आपको मिल सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास इस तरह का पेज नहीं है तो आप किसी भी ए फोर साइज के ब्लैंक पेज पर भी इसके आंसर को उतार सकते हैं। एक बार मैं आपको फिर याद दिला दूं, PDF के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सएप नंबर दे दिया है। तो यहाँ तक आपका सेकंड का आंसर था, बाकी के आंसर आपको पार्ट टू के अंदर मिलेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो आराम से मिल सके। और शेयर कीजिए उन तमाम दोस्तों के साथ जिनका आप भला करना चाहते हैं। और जैसे ही हमारे इस वीडियो पर एक हज़ार लाइक आ जाएंगे मैं आप लोगों को पार्ट टू बनाकर दे दूंगा। लेकिन जिन स्टूडेंट्स को अर्जेंट चाहिए, वो वेट नहीं कर सकते, इंतज़ार नहीं कर सकते, तो वो इसका PDF ले सकते हैं, उसके लिए आपको छोटा सा चार्ज देना होता है। तो बाकी इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी बच्चों का तहे दिल से शुक्रिया।